cricket प्रेमियों, IPL 2024 का रोमांच जारी है और अब नजर डालते हैं अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में होने वाले पांचवें मैच पर, जहां Gujarat Titans जीटी का मुकाबला Mumbai Indians एमआई से होगा। ये दोनों मजबूत टीमें आमने-सामने होंगी और पिछले चार मुकाबलों में दोनों ही टीमों को दो से दो से जीत मिली है। ऐसे में इस बार भी एक रोमांचक मुकाबले का अनुमान है। आज के वीडियो में power play score, toss winner, first innings का क्या स्कोर रहेगा, आज के मैच में कौन बाजी मारेगा, ये सारी जानकारी दी जा रही है। Gujarat Titans भले ही आईपीएल की नई टीम है, लेकिन अपने पहले ही सीजन में शानदार प्रदर्शन कर टॉप पर रही थी। वहीं Mumbai Indians का लंबा इतिहास रहा है, हालांकि पिछले कुछ सीजन उनके लिए मिलेजुले रहे हैं। पिछले साल चौथे स्थान पर रहने के बाद उन्हें इस बार दमदार वापसी की उम्मीद है। इस मुकाबले में एक दिलचस्प मोड़ यह है कि हार्दिक पांड्या अब Mumbai Indians के कप्तान के रूप में मैदान पर उतरेंगे। Gujarat Titans के बारे में उनकी गहरी जानकारी Mumbai Indians के लिए फायदेमंद साबित हो सकती है। अब हम भारत के नंबर वन cricket मैच टिप्पर द्वारा बताए गए आज के मेगा जैकपॉट cricket मैच की भविष्यवाणी पर आते हैं कि aajka match kaun jitega. Gujarat Titans में नेतृत्व परिवर्तन हुआ है। हार्दिक पांड्या के Mumbai Indians जाने के बाद शुभमन गिल इस सीजन टीम की कमान संभालेंगे। हालांकि मोहम्मद शमी के चोटिल होने से टीम को झटका लगा है, लेकिन राशिद खान की तीन महीने के बाद वापसी और उनके साथी अफगानी खिलाड़ी नूर अहमद और अजमतुल्लाह ओमरजाई टीम को मजबूती देते हैं। केन विलियमसन चोट से उबरकर इस सीजन में अपना दम दिखाने के लिए तैयार हैं। अगर टॉस की बात करें तो आज के मैच में सिक्का किसके पक्ष में गिरेगा? हमारी सौ प्रतिशत मैच भविष्यवाणी के अनुसार इस मैच में toss prediction, toss Gujarat Titans toss जीतेगी। टॉस की कोई रिपोर्ट या विश्लेषण नहीं होता है, बस एक अनुमान है। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। विदेशी खिलाड़ियों में David Miller, Matthew Wade, Josh Little और स्पेंसर जॉनसन भी शामिल हैं, जो एक मजबूत टीम बनाते हैं। पिछले दो सीजन में राहुल तेवतिया और विजय शंकर ने ऑलराउंडर के रूप में शानदार प्रदर्शन किया है।
सलामी बल्लेबाज के तौर पर शुभमन गिल के साथ रिद्धिमान साहा पारी का आगाज कर सकते हैं। गेंदबाजी आक्रमण में उमेश यादव, मोहित शर्मा, कार्तिक त्यागी, साई किशोर और जयंत यादव जैसे भारतीय खिलाड़ी शामिल हैं। अगर Gujarat Titans की टीम पहले बल्लेबाजी करती है पहली पारी में छह ओवर के पावर प्ले में नरेंद्र मोदी स्टेडियम, अहमदाबाद मैदान की पिच और पूर्व के मैचों में खिलाड़ियों के प्रदर्शन के आधार पर उनचास टू पचपन के बीच स्कोर कर सकती है। दूसरी ओर 20 ओवर की पहली पारी में लंबी पारी में स्कोर एक सौ उनहत्तर टू एक सौ बानवे के बीच हो सकता है। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। पांड्या की कप्तानी में Mumbai Indians एक नए सफर की शुरुआत करेगी। ईशान किशन, सूर्यकुमार यादव, तिलक वर्मा, जसप्रीत बुमराह और अनुभवी पीयूष चावला जैसे भारतीय खिलाड़ी टीम की रीढ़ हैं। नेहल वाधा और आकाश मधवाल युवा प्रतिभा के रूप में अपनी पहचान बनाने के लिए तैयार हैं। वहीं पीयूष चावला को आराम दिए जाने पर श्रेयस गोपाल उनकी जगह ले सकते हैं। विदेशी खिलाड़ियों में Tim David, Dilshan Madushanka, Mohammad Nabi, Romario Shepherd, Nuwan Thushara, Dewald Brevis, Gerald Coetzee और ल्यूक वुड शामिल हैं। Our today match report is Gujarat Titans यह मैच जीतेगी। तो cricket प्रेमियों, आप किस टीम की जीत का इंतजार कर रहे?
दोस्तों, हमारी लगातार toss prediction, मैच भविष्यवाणी, पावर प्ले स्कोर रन, पहली पारी में कितने रन बनेंगे, बैक टू बैक पास होती जा रही है। हमारी मैच भविष्यवाणी जानने के लिए हमारे Telegram लिंक से कनेक्ट होना है। वो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए Telegram लिंक पर क्लिक करके हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं।